मैं बतारी थी देखने और दिखाने में कई बार गलती हो जाती है जितने लोग फेस्बुक पर जुड़े हुए हैं एक दूसरे से चैटिंग वेटिंग करते रहते हैं खास्तोर से ये जो हमारे नौजवान साथी हैं उनसे भी ज्याद है जो भूद्बूर नौजवान साथी हैं जने अभी अभी फेस्बुक का वोट्सेप का चसका लगा है कई बार सामने वाले को वो देखनी पाते की कौन है बाते अच्छी होनी चाहिए और प्रोफाइल यदि लड़की का है और यदि खूबूरत लड़की का है जैसे हमारी चाननी पांडे जी रूपा श्री जी या या आप जैसे मानना चाहें है कई बार गलती हो जाती बाद मा पता चलता है हां मुझे पता था इस म indigenous मैं यही आवाज आईगी मैं द Thanh कर रही थी कई बार एक बाद आती ऐ कि चमकता जग और हमक जाल निकला था चमकता, हाँ वाबा करते रही है, हाथ मकड़ो, देखो आप सब के सामने हाथ मत पकड़ो, मैं फिर इनकी बात बता रही हूँ, कि मैं बता रही थी कि चमकता जग मगाता है, धामक जाल निकला था, हुए ब्लेक मेल, इस्क्रीन शॉट से सब माल निकला था, हाँ, इन्हें बिठाओ, बैठे, आप जितनी तेजी से आए और उस सोफे पर ठस गए, मैं आपके इस कौशन को प्रणाम करती, मैं बगारी थी, सुने, आदेनिये, सलीम, शिवालवी जी, ध्यान से वो भी हलकी ऐसे ही बैठे, कि चमकता जगमगाता एक ध्रामक जाल निकला था, हुए ब्लेक मेल स्क्रीन शॉट से सब माल निकला था, और समझकर सुन्दरी जिसको सनम दिन रात की चैटिंग, समझकर सुन्दरी जिसको सनम दिन रात की चैटिंग असलियत सामने आई तो सुन्दरलाल निकला भा कई बार ऐसे गटनाय गट जाती है मैं बहुत खुब्सूरत पंक्तियों से नामंत्रन देती हूँ हमारे भी जो शायर आने वाले हैं कहती हूँ कि जहां पर सच दया सम्मान और एमान रहता है जहां पर सच दया सम्मान और एमान रहता है वही जाकर वो अल्लह और वो भगवान रहता है अगर तूने निकाला है किसी के पाउं का काटा आपकी तालिया तैयार रहे और मुझे अहसास कराएं कि आप इन कभी को सुनना चाहते हैं इन शायर को सुनना चाहते हैं आप सीधे हो करके चलें कि जहां पर सच देया सम्मान और एमान रहता है वही जाकर वो अल्लह और वो भगवान रहता है अगर तूने निकाला है किसी के पाउं का काटा अगर तूने अगर तूने निकाला है किसी के पाउं का काटा तो ये तैहे तेरे दिल में कोई इनसान रहता है जो दातालिया हो सलीम शिवाल अल्यूज़ कुछ ऐसे लोग ने नामर्द को भी मर्द कहते हैं यदि आपकी इजाज़त हो तो साथ पिछू पर मुझे भी कुछ यहादा है कि पित्ते होकर खुद को गच का नाम समझने लगते हैं और शायरी हो और बात पहुंचाए तो आपका मन चाहिए कि जरा बड़े हो बच्चे खुद को बाप समझने लगते हैं और एक तो चीटी जिनकी अंबर राह छोड़कर निकल गई वही केचुए खुद को अकसर साथ समझने लगते हैं पिरा मैं है कि आपकी शायरी यहां तक तमचे बहुत शांदार लोग सुन रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल वो चमक वो निखार अभी है कुछ भी बड़ला नहीं खुदा की कज़म आशिकों की ततार मैं पूरे सम्मान से आपका बहुत अमिवादन करती हूँ और इस मन्च से नमन पहुचाती हूँ और एक छोटी सी बात कहके आपको शायरी के लिए आमंतरन देती हूँ कहती हूँ कि जैसा तन दिख रहा वैसा मन कीजिए जैसा तन दिख रहा वैसा मन कीजिए ऐसा वैसा न कोई जतन कीजिए और तीर्थ के दौर में प्रेम करते नहीं ये उमर है भजन की भजन कीजिए भजन जैसा कुछ सुनाएं लोग सुनना चाह रहे हैं कि यह पाशी है यहां पीपी के काम जला लेते हैं देखियो फिर इंहोंने चेड़ा लाजाने क्या है यार मेरा फ़र्ण में अभी है आत मेरे पिता तुल्ले हैं और बेटियां जब छेड़ती है तो पिता बहुत अच्छी शायरी करते हैं बस यही माहौल में चाहती हुए पर जोर दार तालियां और शायरी करते हैं हुआ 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 है